नमस्कार दोस्तों, PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, डेना MARRIAM जी की पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra ka Pher के ऑडियो 60 में आपका स्वागत करती हूँ। शिशुपाल की मृत्यु के बाद अब जानते हैं आगे की कहानी। अंजलि कुछ पलों के लिए चुप रही जब उनके नेत्र कुछ दूरी में देख रहे थे। फिर बोली, यह कितना अजीब था जब मैंने इस लौकिक दृश्य को एक दूसरे ब्रह्मांड में दूर स्थान पर घटित होते देखा। मुझे यह भी पता था कि हम अभी भी राज्य अभिषेक भवन में थे। दोनों दृश्य साथ-साथ चल रहे थे। यह ऐसा था जैसे स्थान और समय विलीन हो गए हों। माता और श्री कृष्ण जया के साथ उनके आकाशीय रूप में थे, परंतु उसी क्षण वे राज्य अभिषेक भवन में अपने मानवीय रूपों में भी थे। अब तक माता का देह अपनी सामान्य जागृत अवस्था में लौट आया। भवन में अराजकता फैल गई थी और माता ने मुझसे फुसफुसाते हुए कहा कि हमें चलना चाहिए। मैं उन्हें वापस उनके कमरे में ले गई। जब हम चले, मैंने उनकी बाँह पकड़कर उनकी सहायता की। मैं अभी भी जया के साथ उस दूर गुफा में उनकी उपस्थिति से अवगत थी। वह उसे सलाह दे रही थी कि वह अपने लिए निर्धारित कार्य को कैसे पूरा करें। वह मेरे साथ अपने निवास में वापस जा रही थी और गुफा में पार्वती माँ और जया के साथ भी थी। ठीक उसी तरह श्री कृष्ण भवन में थे और उस दूर की गुफा में भी उपस्थित थे। यह सर्वभूत होने की प्रकृति है। अपनी कहानी समाप्त करते ही अंजलि की वाणी विस्मय में भर गई। फिर उस महिला की ओर मुड़कर जिसने पूछा था कि श्री कृष्ण ने शिशुपाल महाराज को इतने सार्वजनिक और अपमानजनक तरीके से क्यों मारा, अंजलि ने समझाया, देखो रेणुका, उसे राजाओं और रानियों की उस सम्मानित सभा के सामने, सभी महाराजाओं के सामने मारकर वह जया को उस अंतिम घमंड से, उसके अहंकार से मुक्त कर रहे थे। वह अब नष्ट हो गया है। और हाँ, श्री कृष्ण ने एक चिंगारी जलाई है जो अब इस पूरे क्षेत्र में जलेगी और हम केवल घटनाओं को प्रकट होते हुए देख सकते हैं। इस लीला का समय आकस्मिक नहीं था, जैसा कि मैंने पहले कहा। यह एक कहानी का अंत है जो समय के विशाल अंतराल में प्रकट हुई है और दूसरी कहानी का आरंभ है।
पर्याप्त देर तक सन्नाटा छाया रहा और समूह स्वाभाविक रूप से ध्यान की अवस्था में चला गया। संध्या हमारे चारों ओर बसने लगी थी। अपने साथ एक धुंध लेकर आई थी, जिसने वन को एक अलौकिक रूप दे दिया। कहानी सुनते सुनते अम्बा और मैं निकट आ गए थे और स्वयं को वन के तल पर नीचे बैठा लिया था और अन्य महिलाओं की तरह सुन रहे थे। मैंने सभा के चारों ओर देखा। सभी महिलाएँ गहरे ध्यान में थीं। मैंने अम्बा से फुसफुसाया कि हमारे जाने का समय हो गया है। इससे पहले अंधेरा हमें घर जाने का रास्ता खोजने से रोके। जैसे ही हम जाने के लिए उठे, उनमें से एक महिला ने दबी आवाज़ में पूछा, माता अब कहाँ हैं? वह वापस द्वारका में, महल में हैं और वह अभी उस गुफा में भी हैं। मैं उन्हें दोनों जगहों पर देखती हूँ। वह अपने निवास में है, अंजलि ने उत्तर दिया। और यहाँ भी। एक आवाज़ आई, जिसे मैंने तुरंत ही माता के रूप में पहचान लिया। अम्बा और मैं घेरे से दूर जाने लगे थे, परंतु अब हम माता के रूप को कहीं से प्रकट होते हुए देखने के लिए मुड़े। फिर एक पल में वे सभी गायब हो गए। माता, अंजलि और तपस्वी महिलाएँ चली गईं। हम जहाँ थे वहाँ जड़ की तरह बंध गए। अम्बा की ओर मुड़ते हुए मैंने अविश्वास से पूछा, वे सब कैसे गायब हो सकते हैं? यह हमारी माता की शक्ति है, अम्बा ने धीरे से उत्तर दिया और उस जगह को देखा जहाँ महिलाएँ थोड़ी देर पहले बैठी हुई थीं। मैं दूर खड़ी थी, समझ नहीं पा रही थी कि क्या किया जाए, जब तक कि मैंने अम्बा की वापस चलने के लिए फुसफुसाहट नहीं सुनी। एक सूक्ष्म प्रकाश ने एक मार्ग को प्रकाशित किया जो हमें जल्दी से वन से बाहर ले गया और मुझे पता था कि वह प्रकाश माता द्वारा भेजा गया था। इसके बिना हमें वहाँ से निकलने का रास्ता नहीं मिलता, क्योंकि अंधेरा गहरा हो रहा था। बाद में उस रात अपने कमरे में मैंने जो कुछ सुना था उसके बारे में विचार करते हुए, यह प्रश्न करते हुए कि क्या यह वास्तविक था या क्या अम्बा और मैंने एक साथ किसी सपनों की दुनिया में प्रवेश किया था और यह सब कल्पना थी।
मैं नहीं जान सकती थी, परंतु मेरे पास वह एक प्रश्न रह गया था जो वर्षों से मुझे चिंतित कर रहा था। क्या मैं किसी भी तरह के संदेह को दूर कर सकती हूँ कि हमारी रुक्मणी देवी, हमारी माता वास्तव में सीता माँ थी और महान महादेवी नारायणी के साथ उनका क्या संबंध था, जिनकी कृपा से न केवल हमारी पृथ्वी और हमारे ब्रह्मांड का बल्कि सभी निर्मित संसारों का संतुलन बना रहता है। वन में हमने जो दृश्य देखा था वह सप्ताहों तक मेरे मन से नहीं निकला। अम्बा और मेरे पास एकांत में रहने का समय नहीं था, इसलिए मुझे यह पूछने का अवसर नहीं मिला कि क्या वह भी उतनी ही उलझन में थी जितनी मैं थी। परिवार की अधिकांश बातचीत अब शिशुपाल महाराज की हत्या के बाद क्षेत्र में हुई भारी घटनाओं पर केंद्रित थी। मित्रों, इंद्रप्रस्थ की आगे की कहानी जानेंगे हम अगली कड़ी में। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।